अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chapli kawaab. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। यहाँ पर ये मैंने वन के जी कीमा लिया है। कीमा आप अपने हिसाब से मटन या बीफ कोई सा भी ले सकती हैं। एकदम फाइन कीमा है ये। कीमे में कम से कम ट्वेंटी परसेंट फ़ैट होना चाहिए, जो आपके कबाबों को बहुत अच्छा जायका देगा। अब मैं इसके अंदर वन टीस्पून नमक ऐड कर दूँगी। टू टीस्पून मैं इसके अंदर क्रश्ड रेड चिली ऐड करूँगी। आप चाहें तो रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकती हैं, इससे ज़रा टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। वन टीस्पून अब मैं इसके अंदर ब्लैक पेपर ऐड करूँगी, ये भी मैंने क्रश कर ली है। वन टीस्पून मैं इसके अंदर ज़ीरा ऐड करूँगी, ये बिल्कुल साबुत ज़ीरा है। वन टीस्पून गरम मसाला। ये वन टीस्पून अजवाइन है, इसको पहले हम हाथों पे इस तरह से क्रश कर लेंगे, फिर हम इसके अंदर इसे ऐड कर देंगे। ये टू टेबल स्पून मैंने Coriander Seeds ली हैं, इनको भी मैंने क्रश कर लिया है। ये वन टीस्पून अनारदाना है, इसे भी हमने क्रश कर लिया है। आप चाहें तो इसके अंदर इसका पाउडर भी ऐड कर सकती हैं। ये तीन टेबल स्पून मक्के का आटा है, अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसके अंदर बेसन भी ऐड कर सकती हैं। मक्के के आटे से इसमें एक अलग टेस्ट आता है। वन टेबल स्पून हम इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। ये मैंने दो लार्ज साइज़ के अनियन लिए हैं, इनको मैंने ग्राइंड कर लिया है। हम इस तरह से दबा दबा के इसके अंदर जो पानी होता है वो हमें निकाल देना है। कबाबों के अंदर हमें अनियन का पानी नहीं चाहिए। आप ग्राइंड करने के बाद दोनों हाथों से हल्के दबा दबा के इस तरह से हम प्याज हमें चाहिए सूखी सूखी, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो किसी स्ट्रेनर में भी इस तरह से प्याज को डालें और जो इसका देखिए पानी अलग हो गया है वो हम अलग कर देंगे और ये जो प्याज है हमारी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको भी मैंने एकदम फाइन चॉप कर लिया है। इस तरह से आप इसे काट लीजिएगा। ये Fresh Coriander है और पाँच से छः Green Chilli. मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मिर्च पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा डाल लीजिए। अब सारे मसालों को हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। जितने ज़्यादा अच्छी तरह से आप सारे मसाले मिक्स करेंगे कबाबों में आपके उतना ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा।
इसमें थोड़ी मेहनत बस इसमें आपको करनी है कि जितने आप ज़ोर लगा के अच्छी तरह से इसे अच्छी मैश करें, जितना अच्छा आप इसे मैश करेंगी। अब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे सारे इसको कीमे को, और मैं इसे हाथों की हेल्प से अब इस तरह से मसलूँगी। देखिए इस तरह से, इससे हमारे जो कबाब होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आता है उसके अंदर और वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और जूसी बनते हैं। बस पाँच से दस मिनट आप इस तरह से इसे मसल लीजिए। पाँच से दस मिनट इसको अच्छी तरह से मैश करने के बाद हम इसको मैरिनेट के लिए रख देंगे। कम से कम आप इसको दो घंटे के लिए ज़रूर रखें। अगर आप चाहें तो इसी वक्त भी बना सकती हैं, लेकिन मैरिनेट करने के बाद इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। दो घंटे हो चुके हैं। अब हम हाथों पे थोड़ा सा ऑयल या पानी कुछ भी लगा लें। मैं यहाँ पर अपने हाथों पे ऑयल लगा रही हूँ और इसके हम कबाब बनाएंगे। मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के कबाब बनाऊँगी, आप चाहें तो बड़े साइज़ के भी बना सकती हैं। अपनी पसंद के मुताबिक छोटे या बड़े किसी भी साइज़ के हम आप कबाब बनाएं। इसको हम हथेली पे रख के इस तरह से, इसको आप जितना ज़्यादा पतला दबाएंगी उतने ज़्यादा अच्छे आपके कबाब बनेंगे। अगर आप चाहें तो मोटे भी बना सकती हैं, लेकिन मैं इसको ज़्यादा आप पतले बनाएं वही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसको खूब हम हथेली पे रखें इस तरह से दबा दबा के इसको हम फ्लैट कर लेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारा कबाब तैयार हो जाएगा। फ्राई करने के बाद ये थोड़े श्रिंक होते हैं, इसलिए हम जितना हो सके उसको उतना ज़्यादा हम इसको पतला करेंगे। इसी तरह से हम सारे कबाब बना लेंगे। थोड़ा सा हाथ में लेके इसको दबा दबा के बिल्कुल पतला पतला फ्लैट कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये कबाब और ये बहुत जितने ज़्यादा अंदर से जूसी बनेंगे, बाहर से ही उतने ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। इस तरह से हम सारे कबाब तैयार कर लेंगे। Chapli kawaab एक ऐसी डिश है, आप चाहें तो इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं, बिल्कुल प्लेन, या फिर आप इसे रोटी या पराठे के साथ भी खाएं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसे एक बार बनाएंगी तो देखना आप इसको दोबारा या तिबारा भी बनाएंगी। चलिए अब कबाबों को फ्राई करते हैं। सबसे पहले पैन में मैं ऑयल डालूंगी। कुछ लोग इसे डीप फ्राई भी करते हैं, लेकिन मैं यहाँ शैलो फ्राई करूँगी। जब ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर कबाब डालेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही मीडियम रखना है। कबाबों को जिस वक्त आप डालें तो इनको इस तरह से अच्छी तरह से पतला पतला दबा लें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इसे दबाएंगी, पतला करके इसमें डालेंगी, उतने ज़्यादा ये अच्छे बनेंगे। वैसे भी ये जब पकेंगे तो ये थोड़े श्रिंक हो जाते हैं। फ्लेम को मीडियम रखिएगा और दोनों तरफ से हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे।
बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है इस वक्त जब ये फ्राई होते हैं तो पूरा घर आपका इसकी खुशबू से महक जाएगा। अभी एक तरफ से गोल्डन हो चुके हैं, अब मैं इन्हें पलट दूंगी। देखिए अंदर से बहुत ही ज़्यादा जूसी होंगे ये और बाहर से क्रिस्पी होंगे। देखिए दोनों तरफ से इस पर बहुत अच्छा कलर आ चुका है। हमारे कबाब फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे इसमें से। तीन से चार मिनट के अंदर ही फ्राई हो जाते हैं। इसी तरह से हम सारे कबाबों को फ्राई कर लेंगे। chapli kawaab ऐसी डिश है, चाहे विंटर हो चाहे समर हो, ये हर सीज़न में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कबाब हमारे फ्राई हो चुके हैं। चलिए अब हम इनको सर्व करेंगे। chapli kawaab तैयार हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं, अंदर से ज़्यादा बहुत जूसी और बाहर से क्रिस्पी। अगर आपको फ्रेंड्स मेरी ये डिश पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। Thanks for watching.